दोस्तों, उड़ीसा के बालासोर में जो रेल दुर्घटना हुई है उसको लेकर कई गंभीर सवाल हो रहे हैं। पूरा देश इस घटना को लेकर स्तब्ध है और इस पर बात भी की जा रही है, लेकिन ऐसे में भी कुछ लोग हैं कि अपनी फितरत से बाज नहीं आते हैं और उनके ट्वीट हम आपके सामने रखेंगे कि इस घटना पर सरकार और सिस्टम से सवाल करने की बजाय उसमें साजिश तलाश रहे हैं। आप सोचिए कि साजिश का नाम देकर के इस घटना को किस तरफ ले जाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन कहीं ना कहीं इस घटना को भी हिंदू मुस्लिम एजेंडे पर थोपने की कोशिश की जा रही है। ट्वीट क्या है? तीन ट्वीट हम आपके सामने रखेंगे, जिसमें से दो अपने आप को पत्रकार कहते हैं और एक राजनेता है। आप देखेंगे सबसे पहला ट्वीट आपकी स्क्रीन पर कपिल मिश्रा का। कपिल मिश्रा लिख रहे हैं इस घटना को लेकर कि बालासोर ट्रेन दुर्घटना में अभी तक 233 लोगों की मृत्यु हो चुकी है। ये घटना अत्यंत हृदय विदारक और पीड़ादायक है। ये 21वीं शताब्दी की भारत की शायद सबसे बड़ी और भयानक ट्रेन दुर्घटना है। इसके पीछे लापरवाही हो या साजिश, लेकिन दोषियों को ढूंढा जाए और सजा सुनिश्चित की जाए। यानी यहां पर आप देखेंगे इन्होंने जो मरने वालों की संख्या है वो 233 का हवाला दिया है, तकरीबन वो 300 के आसपास हो सकती है। लेकिन इन्होंने जो शब्द का यहाँ पर बात की है वो शब्द है कि ये जो है साजिश हो सकती है, लापरवाही हो या साजिश। यानी आप साफ देख सकते हैं कि क्या इसमें भी किसी साजिश की गुंजाइश है जिसकी ये जांच की बात कर रहे हैं या तलाश की बात कर रहे हैं। और उनके इनके इस ट्वीट के बाद जो है लोगों ने इन इनको घेरा है। वो इसलिए घेरा है कि ये कपिल मिश्रा हर वक्त हर हर चीज के पीछे जो है साजिश की बात करते हुए क्यों नजर आते हैं। तो कपिल मिश्रा के इस ट्वीट के बाद लोगों में गुस्सा है और वो ये क्लास लगाते हुए नजर आ रहे हैं कि कपिल मिश्रा को क्या कोई और काम नहीं है क्या? इतनी दुखद घटना है ये, 300 से ज्यादा लोगों के परिवारों को सदमा पहुंचा है, पूरा देश इस सदमे में शामिल है, लेकिन यहां पर भी वो कहीं ना कहीं एक एंगल साजिश का ढूंढ रहे हैं, ऐसा एंगल ढूंढ रहे हैं जिसमें हिंदू मुस्लिम करने का मौका मिल जाए। आखिर कब ये लोग सुधरेंगे? अब आपके सामने दूसरा ट्वीट हम रखते हैं सुरेशचौवहांके का। सुरेशचौवहांके क्या लिख रहे हैं ये आपकी स्क्रीन पर। वंदे भारत ट्रेन पर खुन्नस में पत्थर मारते हैं। कुछ ही समय पहले रेल पटरियों को काटने पर एनआईए ने आतंकवादी पकड़े हैं। आतंकी भी ये तरीका अपनाते हैं। हादसे का वार व समय पहले आतंकी हमलों के लिए बदनाम है, इसलिए मैं श्रद्धांजलि पूर्वक बालासोर ट्रेन हादसे की जांच एनआईए से करने की मांग कर रहा हूं। यानी इस हादसे में इन्हें जो है आतंकी हादसा नजर आ रहा है, यानी ये आतंकी साजिश इनको नजर आ रही है। आप सोचिए कि इस घटना को किस तरह से नाम देकर के जो जिम्मेदार हैं, इस घटना की जिम्मेदारी जिनको लेनी चाहिए, उनके ऊपर से पल्ला झाड़ा जा रहा है। सीधा सीधा सवाल कोई भी करते हुए नजर नहीं आ रहा है कि आखिर जो कवच, एक ऑपरेशन कवच का नाम दिया गया था कि अगर ट्रेन सामने से आ भी जाएगी एक ही पटरी पर, उसके बावजूद भी ट्रेन ऑटोमेटिकली रुक जाएगी। उस ऑपरेशन कवच का क्या हुआ आखिर, क्यों ट्रेन नहीं रुक पाई? और ये एक ट्रेन का मामला नहीं है दोस्तों, ये एक के बाद एक तीन ट्रेन आपस में टकराई हैं। और सोचिए कि 300 से ज्यादा जिंदगियां हलाक हो गई, 900 से ज्यादा लोग जख्मी हो गए, और ऐसे लोग ट्वीट करके ये सवाल कर, खड़े कर रहे हैं कि इसमें साजिश हो सकती है, कि इसमें आतंकवादी साजिश हो सकती है। कितनी शर्मनाक बात है कि सिस्टम से सवाल करने की बजाय इस पूरे मुद्दे को कुछ और ही रंग दिया जा रहा है। अब एक और पत्रकार महाशय का आपके सामने हम ट्वीट रखते हैं, ये आपकी स्क्रीन पर, ये है सुधीर चौधरी। आपने इनकी रिपोर्टिंग तो देखी होगी कि किस तरह से ये blakeandwhite के नाम से ब्लैक ब्लैक दिखाते हैं। और आ, वो घटना भी आपको भूलनी नहीं चाहिए कि जब गुजरात के मोरबी में पुल गिरा था तो कैसे इस इन्हीं भाई साहब ने उन सभी जो, जो उनमें हलाक हुए थे, जो जिनकी जान और माल को नुकसान हुआ था, उन्हीं को ही दोषी ठहराते हुए नजर आए थे अपने प्रोग्राम में और कह रहे थे कि वहां पर लोगों की गलती है। सोचिए, सिस्टम से सवाल करने की इनके अंदर हिम्मत नहीं है। और अब ट्वीट क्या कर रहे हैं आपकी स्क्रीन पर, लोग कितने भरोसे के साथ ट्रेन में अपनी यात्रा पर निकलते हैं, कौन सोचता है कि ये उसकी आखिरी यात्रा होगी, कहीं टेक्नोलॉजी धोखा देती है। अब समझ रहे हैं ना कि कहीं टेक्नोलॉजी धोखा देती है, लेकिन टेक्नोलॉजी को जो दिखा, अ, संभाल कर रखने वाले लोग हैं वो कौन है, किसके हाथ में सिस्टम है, इस बात का जिक्र नहीं करेंगे। आगे क्या लिख रहे हैं, कहीं टेक्नोलॉजी धोखा देती है, कहीं इंसान की लापरवाही और कहीं भ्रष्टाचार। अब अगर बात भ्रष्टाचार की है तो यहां पर लिख भी देते कि आखिर कौन रोकेगा भ्रष्टाचार को और भ्रष्टाचार रोकने की बात कौन करता आ रहा है, कम से कम इतना तो लिख ही सकते थे। आगे लिख रहे हैं कि भारत में ऐसी ट्रेन दुर्घटनाएं अब स्वीकार्य नहीं हैं, मृतकों के परिवारों के साथ मेरी संवेदनाएं हैं, अ, संवेदनाएं हैं, अभी इन लोगों को और जीना चाहिए था। ये ट्वीट सुधीर चौधरी ने किया है। इनकी संवेदनाओं की हम कद्र करते हैं, लेकिन क्या इनकी संवेदना में एक भी सवाल नहीं था? क्या इनकी पत्रकारिता होने का, पत्रकार होने का एक भी मतलब यहां पर नजर आता है आपको? क्या एक भी सवाल इन्होंने उस सरकार, सिस्टम, उस लापरवाही करने वाले जो अधिकारी हैं उन पर किया है? नहीं किया है दोस्तों। लेकिन अगर यही घटना या इसी तरह की कोई घटना किसी अलग वे में होती या इसके लिए कोई विपक्ष वाला जिम्मेदार होता तो वाकई ये सवाल आपको करते हुए नजर आते। और इनके इस ट्वीट के तुरंत बाद ही लोगों ने इन्हें रिप्लाई इन्हीं की भाषा में देना शुरू कर दिया। वो भी हम बारी-बारी से आपके सामने रखते हैं। सबसे पहला ट्वीट आपकी स्क्रीन पर, सुधीर चौधरी को जवाब देते हुए जो ट्वीट आए हैं वो अब आपकी स्क्रीन पर रखते हैं। राजकुमार स्वामी लिख रहे हैं कि तिहाड़ी भाई, इसके लिए वही लोग जिम्मेदार हैं जो ट्रेन में सफर करते हैं और आज शाम को अपने शो काले और सफेद में जनता को जिम्मेदार ठहराने की तैयारी कर लेनी चाहिए। वैसे एक बात पूछनी थी, क्या फोटो जीबी प्रधानमंत्री इसकी जिम्मेदारी लेंगे या रेल मंत्री? पहले तो यही होता था। ये सवाल, ये कटाक्ष किया है इनके प्रोग्राम पर, जैसे हमने शुरुआत में जिक्र किया कि किस तरह से ये नाकामिया, नाकामी को भी जनता की लापरवाही बताते हुए नजर आते हैं और हो सकता है कि इस पूरी दुखद घटना को भी इसी तरह से जनता के सामने रिप्रेजेंट करें। राजकुमार स्वामी आगे लिख रहे हैं कि आज शाम हमारे शो काले और सफेद में बताएंगे कि 10 किलोमीटर जाना है तो फिर ट्रेन का सफर करने की क्या जरूरत है, ट्रेन में ज्यादा लोग क्यों चढ़े, क्या इसके लिए जनता जिम्मेदार नहीं है? यानी ये सवाल उस वे में लिख रहे हैं कि सुधीर चौधरी अपने प्रोग्राम में किस तरह के सवाल पूछेंगे। क्या बे, बेटिकट यात्री ओवरलोडिंग की वजह नहीं बने? और आखिरी सवाल इन्होंने लिखा कि रेलवे पटरी बनाते समय नेहरू ने क्या कमी रखी। देखिए, ये इससे बेहतर शायद ही कोई कटाक्ष होगा क्योंकि इनकी पत्रकारिता कुछ इसी तरह की रहती है। अनुराग वर्मा आगे लिख रहे हैं कि मोरबी हादसा याद है ना आपको, लगभग 150 जाने गई थी, यही तिहाड़ी बता रहा था कि हादसे के लिए पुल पर चढ़ने वाले जिम्मेदार हैं। वैसे ही अब ये गोदी मीडिया का चाटुकार अपने प्रोग्राम में ट्रेन हादसे के लिए भी कहेगा कि हादसे के लिए ट्रेन में बैठने वाले जिम्मेदार हैं। तो इसके आगे भी कई सारे दो तीन ट्वीट और हैं, वो आपके सामने रखता हूं कि इनकी जो छवि है वो किस तरह से जनता के बीच में जा रही है और जनता इनको बाखूबी जवाब दे रही है इन्हीं के प्लेटफॉर्म पर। क्या दे रही है ये सुधीर तो, मेहुल मारू करके लिख रहे हैं कि ये सुधीर तिहाड़ी उड़ीसा ट्रेन हादसे की जिम्मेदारी उसमें बैठी जनता पर डाल देगा, जैसे मोरबी पुल हादसे में 150 मौत की जिम्मेदारी पुल पर चढ़ी जनता के ऊपर डाल दी थी। अब हम आपके सामने जो ट्वीट यहां पर कपिल मिश्रा ने किया था उनको किस तरह से जवाब मिला है, एक झलक आपके सामने वो रखते हैं। काविज अजीज जो पत्रकार हैं वो लिख रहे हैं कि इनके ट्वीट बता रहे हैं कि इस हादसे में भी ये लोग बहुत जल्द हिंदू मुस्लिम एंगल ढूंढेंगे। सुरेशचौवहांके ने भी ऐसा ही ट्वीट किया है, मतलब यही है कि लापरवाही छुपाने के लिए इस हादसे में फिर से एक बार सियासत घुसेड़ी जाए। इसके आगे विशाल बीएचयू लिख रहे हैं कि रेल मंत्री को तत्काल इस्तीफा दे देना चाहिए, साजिश का तो सवाल ही नहीं है, जबरदस्त लापरवाही है। यानी जनता इस पूरे हादसे को समझ रही है, इस घटना को समझ रही है, दुखद घटना है, 300 से ज्यादा लोगों की जिंदगियां गई हैं, तो क्या इसको सिर्फ लापरवाही कहकर छोड़ देना चाहिए या इसको सिर्फ ये मान लेना चाहिए कि हम आगे से ऐसा नहीं होने देंगे? लेकिन ये हुआ क्यों है, किसकी लापरवाही है, कौन है वो अधिकारी और कहां गया वो सुरक्षा कवच जिसको खुद रेल मंत्री जो है आ, वीडियो के माध्यम से जनता के बीच में लाए थे और दिखा रहे थे, और बाकायदा ऑपरेशन के समय में वो उस ट्रेन के इंजन के अंदर थे। वीडियो भी आपके सामने होगी और ये वीडियो काफी ज्यादा शेयर हो रही है सोशल मीडिया पर कि जब रेल मंत्री ट्रेन के इंजन में बैठकर उस ऑपरेशन को सफलतापूर्वक सफल होने, आ, होते हुए देख रहे हैं, तो क्या वो सिर्फ दिखावा था? क्या वो जो सुरक्षा कवच है वो काम नहीं आया?
कैसे एक के बाद एक तीन ट्रेनें आपस में टकरा गई और 300 से ज्यादा जिंदगियां चली गई। आखिर ये सवाल कब जो ये पत्रकार हैं वो करेंगे और इस पर कैसे लगाम लगेगी कि कैसे एक मुद्दे को, जो इतना गंभीर मुद्दा है और गंभीरता से इस पर सवाल खड़े करने चाहिए, उसको सिर्फ ऐसे ही इधर-उधर की बातें बना करके निकल जाना चाहिए। बहरहाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आपको क्या कुछ कहना है इस पूरी घटना को लेकर कमेंट बॉक्स में आकर अपनी राय जरूर दीजिएगा और अगर आप अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। शुक्रिया।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.